राजधानी लखनव में मुक्यमंत्री योगी अदितनात ने बेमौसम बारश और ओले से प्रभावित फसलों के लिए 9 जनपदों के किसानों को 23 करोड रुपे की राशी मुआवजे के तौर पर देने का फैसला किया है इस धनराशी को मुआवजे के वितरन के लिए एडवांस के रूप में स्विकृत किया गया है इसके साथ ही किसानों के लिए उत्तरप्रदेश सरकार ने बिजली का बेल भी माफ कर दिया है मुक्यमेंत्री योगी अदिजनात का कहना है कि किसान हमारे लिए महत्वपून है और उनके लिए भारते जनता पार्टी हर संभव सहायता कर रही है लखनाव से राशिद अलवी की रिपोर्ट योगी जी तो हर चीज में पहनी दिश्ट रखते हैं हरत पर यह रहते हैं किसानों को नुक्सान दीकारीन को भी इसमें इमांधारे से ना के जलत इंक जवाप नहीं की जवाब देहित आए करके जो सहीं काम नहीं करते हैं आपर से तो आदिस हो जाते हैं लेकिन धरातल पर आदिस नहीं पहुंच पाते हैं और इसके लिए एक आप एक एसी दिश्टी रखने वाले इंके ओपर भी नजर रखने के लिए हर एक उसमें जिलाशतर पर इस पर निगरानी रखने की जरूत हैं जिससे की हर गाहों में जहां जहां नुक्षान वाए उनको उसका पैसा दिया गया वो मिला की नहीं मिला इसका पायदा हुआ की नहीं इसके लिए एक निगरानी समिती भी बनानी जाए